Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. आज हम करने वाले हैं क्लास सिक्स का चैप्टर नंबर नाइन। तो इसके क्वेश्चन आंसर हम लोग करेंगे। चैप्टर का नाम है राजस्थान में आधारभूत सेवाएँ। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर बहुत सारे डेटाज आपको मिलेंगे जो कि आपको बहुत अच्छे से लर्न करने हैं। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो राजस्थान में तो वहां पर यहाँ से क्वेश्चन जो है वो हमेशा ही आते हैं। आपको सिक्स से ट्वेल्व तक के क्वेश्चन आंसर जो हैं वह आपको बहुत अच्छे से देखने हैं। वीडियो बार-बार देखना है ताकि आपको ये चीजें याद हो सके। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। राजस्थान की कुल कितनी साक्षरता है? तो ये 2011 की जनगणना के आधार पर पूछा जा रहा है कि राजस्थान की कुल कितनी साक्षरता है, तो यह है छियासठ दशमलव एक एक प्रतिशत। राजस्थान में पुरुष साक्षरता कितनी है? तो यहाँ पर पुरुष साक्षरता कितनी है राजस्थान में, तो यह है उन्यासी दशमलव एक नौ प्रतिशत। राजस्थान में वहीं महिला साक्षरता दर कितनी है? तो यहाँ महिला साक्षरता दर है बावन दशमलव एक दो प्रतिशत। तो कुल साक्षरता दर छियासठ दशमलव एक एक है, वहीं पुरुष साक्षरता 79.19% है और महिला साक्षरता 52.12% है। ठीक है, तीनों ही आपको याद रखने होंगे। राजस्थान में उप स्वास्थ्य केंद्र कितनी आबादी पर स्थापित किए गए हैं? राजस्थान में उप स्वास्थ्य केंद्र कितनी आबादी पर स्थापित किए गए हैं? तो यह हजार की आबादी पर स्थापित किए गए हैं। ठीक है, तो देखिए राजस्थान की जनता के स्वास्थ्य कल्याण के लिए एक हजार की आबादी पर स्वास्थ्य उपकेंद्र जो है वह स्थापित किए गए हैं। राजस्थान में प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र की स्थापना कितनी आबादी वाले क्षेत्र में किए गए हैं? तो ये किए गए हैं तीस हजार की आबादी पर। नेक्स्ट देखिए, राजस्थान में एक लाख की आबादी वाले स्थानों पर कौन से केंद्र स्थापित किए गए हैं? एक लाख की आबादी पर कौन से केंद्र स्थापित किए गए हैं? तो वह किए गए हैं सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र। ठीक है, तो देखिए एक हजार की आबादी पर स्वास्थ्य उपकेंद्र खोले गए हैं, तीस हजार की आबादी पर प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र खोले गए हैं और वहीं पर एक लाख की आबादी पर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र खोले गए हैं। नेक्स्ट चलिए क्वेश्चन सेवन, राजस्थान के तैंतीस जिलों में से कितने जिलों में मेडिकल कॉलेज खोले गए हैं? तो हमारे राजस्थान में कितने जिले हैं? तैंतीस जिले, और यहाँ पर मेडिकल कॉलेज खोले गए हैं तीस। ठीक है, तैंतीस जिलों में तीस मेडिकल कॉलेज खोले गए हैं।
सुकन्या समृद्धि योजना के तहत खाता कहाँ खुलवाया जाता है? सुकन्या समृद्धि योजना के तहत खाता कहाँ खुलवाया जाता है? तो हमें पता है कि डाक विभाग में सुकन्या समृद्धि योजना के तहत खाता खुलवाते हैं। 108 निशुल्क आपातकालीन सेवाएँ किससे संबंधित हैं? 108 निशुल्क आपातकालीन सेवाएँ किससे संबंधित हैं? तो ये स्वास्थ्य सेवाओं से संबंधित है। राजस्थान का एकमात्र अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कौन सा है? राजस्थान का एकमात्र अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कौन सा है? तो वह है जयपुर का सांगानेर हवाई अड्डा। ठीक है, जयपुर का सांगानेर हवाई अड्डा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है एकमात्र राजस्थान का। राजस्थान परिवहन निगम की स्थापना कब की गई? राजस्थान राज्य परिवहन निगम की स्थापना कब की गई? तो यह की गई 1 अक्टूबर 1964 ईस्वी में। ठीक है, क्योंकि हमें पता है कि राजस्थान के परिवहन के जो साधन है वहाँ सड़क परिवहन जो है वो अहम रोल है उसका। तो यहाँ पर राजस्थान में राज्य परिवहन निगम की स्थापना की गई 1 अक्टूबर 1964 को। नेक्स्ट देखिए, राजस्थान में सड़कों की सर्वाधिक लंबाई किस जिले में है? तो यहाँ जोधपुर में सर्वाधिक लंबाई है। राजस्थान में सड़कों की सबसे कम लंबाई, न्यूनतम लंबाई किस जिले में है? तो सर्वाधिक है जोधपुर जिले में और न्यूनतम है धौलपुर जिले में। राजस्थान में स्थित सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? राजस्थान में स्थित सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो वह है एन एच फिफ्टीन। ठीक है, एन एच पंद्रह जो है वह सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है राजस्थान का। एन एच फिफ्टीन को वर्तमान में किस नए नाम से जाना जाता है? तो एन एच फिफ्टीन का वर्तमान नाम है एन एच सिक्सटी एट। ठीक है, ये याद रखना है, एग्जाम में आ सकता है। अगला देखिए, राजस्थान में स्थित सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो सबसे लंबा है एन एच फिफ्टीन, जिसका वर्तमान नाम सिक्सटी एट हो गया, और सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग है एन एच सेवेंटी वन। नेक्स्ट है क्वेश्चन 17, एन एच सेवेंटी वन बी को वर्तमान में किस नए नाम से जाना जाता है? तो इसे एन एच नाइन वन नाइन, नौ सौ उन्नीस, ठीक है, इस नाम से जाना जाता है। तो इसका प्राचीन क्या नाम है वो भी याद रखिएगा, वर्तमान में इसका क्या बदल के आया है नाम वो भी याद रखिएगा कि एन एच सेवेंटी वन बी जो है वह सबसे छोटा राजमार्ग है, जिसका अब हम जानते हैं एन एच नाइन वन नाइन के नाम से। राजस्थान में रेलवे के कितने जोन हैं? कितने जोन हैं रेलवे के? दो हैं, उत्तर पश्चिमी रेलवे और पश्चिम मध्य रेलवे।
राजस्थान में रेलवे के कितने मंडल हैं? कितने मंडल हैं? पाँच मंडल हैं, जयपुर, जोधपुर, अजमेर, बीकानेर और कोटा। राजस्थान में रेलवे के पाँच मंडल हैं, जयपुर, जोधपुर, अजमेर, बीकानेर और कोटा। जो बच्चे बहुत अच्छे तरीके से इन क्वेश्चन आंसर को नहीं देख रहे हैं उनको बाद में तो देखना ही पड़ेगा, इन बुक्स को पढ़ना ही पड़ेगा और इनके द्वारा जो है खुद नोट्स जो हैं वो तैयार करिए ताकि आपको एक जगह सारी चीजें एग्जाम के टाइम में मिल सकें। ठीक है, तो ये बार-बार मैं बोलती हूँ आप लोगों को कि rpsc की जो बुक्स हैं उनको इतने अच्छे तरीके से घोट कर पीजिए कि आपका कोई भी एग्जाम जो है, चाहे कोई भी दे आप, अभी ग्राम सेवक का एग्जाम जब आएगा या फिर आपका जो भी एग्जाम हो भी चुके हैं तो यहीं से क्वेश्चन आपके पूछे गए हैं। भारत का सबसे बड़ा रेलवे मॉडल कक्ष कहाँ है? उदयपुर में है। राजस्थान में पहली रेलगाड़ी कहाँ चलाई गई? राजस्थान में पहली रेलगाड़ी कहाँ चलाई गई? तो यह जयपुर रियासत में आगरा फोर्ट से बांदीकुई के बीच चलाई गई थी अप्रैल 1874 में। ठीक है, आगरा फोर्ट से बांदीकुई के बीच में चली राजस्थान की पहली रेलगाड़ी। तो ये आपके चैप्टर का अंतिम प्रश्न था चैप्टर 9 में राजस्थान में आधारभूत सेवाएँ। यहाँ हमने हर एक लाइन जो है वो देखी है चैप्टर की। चैप्टर में जितनी भी क्वेश्चन बन सकते थे वो सभी मैंने यहाँ पर ले लिए हैं ताकि आपका चैप्टर जो है वो उसमें से एक भी लाइन ना छूटे। ठीक है, तो यहाँ आपका ये चैप्टर होता है complete. नेक्स्ट हम चलेंगे चैप्टर 10 पर, जो कि होगा लोक संस्कृति एवं कला। और टेंथ चैप्टर जो है सिक्स क्लास का, ये थोड़ा सा बड़ा है। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.